दोस्तों, Chole Bhature के नाम से हर किसी के मुँह में पानी आ जाता है और हर किसी को Chole Bhature ज़रूर पसंद होते हैं। बट कई लोग हेल्थ कॉन्शियस होने की वजह से थोड़ा सा अवॉइड करते हैं कि नहीं खाना पड़े, ऑयल भी होता है, मैदा भी होता है। तो इसका पूरा सोल्यूशन तो नहीं निकाला जा सकता है कि बिल्कुल भी इसको ऑयल फ्री बना दें, लेकिन थोड़ा सा हम इसमें जो है इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं मैदे के भटूरे को आटे के भटूरे में कन्वर्ट करके। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आटे के भटूरों की रेसिपी, और यकीन मानिए ये इतने ज़्यादा tasty होते हैं कि आपको मैदे के भटूरों की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होएगी। एक बार आप इस तरीके से मेरी रेसिपी से भटूरे बनाकर देखिए आटे के, आप हमेशा इसी तरीके से Chole Bhature बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है और हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी।
Hello everyone, welcome back to Richa's Manor.
Aate ke Bhature बनाने के लिए मैंने एक बड़ी परात में ढाई कप पूरा जो चोकर के साथ आटा आता है वो लिया है। ये आधा कप है, दो कप मैंने फुल लिए थे। और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच पिसी हुई चीनी। इसके बाद मैंने लिया है बेकिंग सोडा, जो कि हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार चुटकी। बेकिंग पाउडर भी हमें इसमें ऐड करना है आधा छोटा चम्मच। और अब सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम लेंगे एक चौथाई कप दही और उसके बाद आधा कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो इसको सबको अच्छे से मिक्स करना है हमें और यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और आटे को गूंधेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे वरना आटा ज़्यादा गीला हो सकता है। तो थोड़ा-थोड़ा सा पानी आप देख रहे हो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। और सबके घर में आटे की जो पानी एब्जॉर्ब करने की जो क्षमता होती है वो अलग होती है, तो आप उसके हिसाब से पानी ऐड कीजिए। यहाँ पर करीब मैंने एक कप के आसपास पानी इसमें ऐड किया होगा या फिर सवा कप के आसपास, तो उतना जो है पानी सफिशिएंट था। और हमें इसका एक सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हमें हार्ड नहीं रखना है और इतना गीला भी नहीं करना जितना कि आप बेल कर और उसको तल नहीं सको। तो हमें पूड़ी जैसा इसको टाइट नहीं रखना है। जैसे आप देखते होगे ना कि हम जब भटूरे बनाते हैं तो वो जब हम मैदा लगाते हैं तो वो थोड़ा सा लूज़ होता है, तो उससे जो उसमें सॉफ्टनेस आती है और एक लचीलापन आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आटा लग चुका है और कितना गीला है ये, मतलब एकदम सॉफ्ट सा मैंने इसमें लगा रखा है, बट ये बिल्कुल गीला भी नहीं है। इसको हमें ढककर करीब आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद आप देखोगे कि आटा अच्छे से जालीदार बन चुका है और आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एंड लचीला है। इसको अब हम भटूरे बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है एक अलग बर्तन में और जिस सरफेस पर आपको इसको बेलना है वहाँ पर थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और हाथों पर भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। और इसको हम कोई जो है परथन वगैरह लगाकर नहीं बेलेंगे, हाथों पर और चकले पर थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे, बहुत हल्का सा एक से दो बूंद, और थोड़ा सा अपने बेलन पर भी लगा लें।
तेल लगा कर बेलने से क्या होगा कि जो इसकी ऊपर की लेयर होगी, ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी, लेकिन अंदर से ये काफ़ी अच्छे जालीदार बनेंगे। तो आप इसकी मोटाई देख सकते हो, मैंने इसको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेला है जितना कि हम जो मैदे का भटूरे बनाते हैं, इसको थोड़ा मैंने पतला ही बेला है, बट ये पूड़ी से थोड़े और मोटे हैं। तो बस इसको मैंने गरम तेल में डाल दिया है और ये बहुत जल्दी फूलते हैं। यहाँ पर एक दो जगह क्रैक आ गया है, इस वजह से पूरा नहीं फूला, वरना अभी आप आगे देखोगे तो ये बहुत अच्छे से फूल जाते हैं, जैसे आपके मैदे के भटूरे बनते हैं सेम उसी तरीके से फूले हुए ये बनते हैं और अंदर से प्रॉपर जालीदार। तो इसको बस यही ध्यान रखना है कि आपको अच्छे गरम तेल में इसको फ्राई करना है और ये बहुत ज़्यादा लाल अच्छे करारे से बनकर तैयार होते हैं, जो जो है छोलों के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप देख सकते हो कि एक के बाद एक मैं ये भटूरे तलती जा रही हूँ, कितने अच्छे फूले गोलगप्पे जैसे बनकर तैयार हो रहे हैं। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो भटूरे मैंने बना लिए हैं, साथ में मैंने बहुत ही टेस्टी से एकदम लटपटे से छोले बनाए हैं और इसको मैं गार्निश कर रही हूँ हरी धनिया के साथ। साथ ही मैंने आज बनाए हैं जो इसके साथ छोले भटूरे के साथ मिलने वाले खट्टे आलू होते हैं, इसकी रेसिपी मैंने अभी रिसेंटली आपके साथ शेयर करी है, अगर आप देखना चाहो तो उसको ज़रूर देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड ऊपर आई बटन पर भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो ये रही मेरी थाली जो मैंने तैयार कर ली है छोले भटूरे की, साथ में मैंने अनियन और थोड़ा सा अचार भी जो है इसमें सर्व किया है। कितनी कलरफुल सी लग रही है ना, और मुँह में पानी तो सबके ही आ रहा होगा। और यकीन मानिए ये पूरी थाली ही बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। ये जो आलू हैं इसकी रेसिपी आप ज़रूर देखिएगा, ये छोले भटूरे के साथ जब भी आप इसको बनाओगे उसका स्वाद दोगुना हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको इसको टेस्ट करवाती हूँ कि ये किस तरीके का इसका टेक्सचर है। तो आप इसको तोड़ोगे तो आप देख सकते हो कि कितने आसानी से टूट गया है और अंदर से बिल्कुल अच्छे से इसमें जालियाँ पड़ी हुई हैं जैसे कि भटूरे में पड़ती हैं। और ये छोले भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट से बने हैं, एकदम लटपटे से, जो भटूरों के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और बहुत ही एकदम सही बने हैं। बिल्कुल आप देख सकते हैं कि इसमें हाथ में आप टच करोगे तो उतना तेल नहीं आ रहा है जितना तेल आपके मैदे के भटूरों में आता है। और यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देती हूँ जो आलू मैंने बनाए थे, खट्टे आलू छोले भटूरे के साथ मिलने वाले, तो ये भी कितने अच्छे सॉफ्ट बने हैं और एकदम चटपटे से हैं। इससे बिल्कुल अचारी फ्लेवर आता है। तो बीच-बीच में आप छोले के साथ ट्राई कर सकते हैं, बीच-बीच में आप आलू के साथ इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आप इसको ट्राई करते हो कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक take care and thank you for watching.